फ्रेंड्स clean science and technology के management की ओर से long term investors के लिए बहुती positive बया निकल कर आ रहे एक तो है revenue side पर और दूसरा है अगले आने वाले दिनों में इसका जो नया manufacturing unit शुरू होने वाला है उसके उपर तो फ्रेंड्स हम इन दोनों point के उपर आज चर्चा करने वाले और इसके लोग आप यहा जादा कि हमको तेजी देखने को मिल रही थी और थोड़े दिन पहले ही इस IPO की listing हुई थी जहां पर इन्वेस्टरों को 90% से भी ज्यादा के listing gain हुए थे और काफी लोगों ने इस share को अभी भी hold किया हुए हला कि यह share friends overall बहुती महंगे valuation पर यानि कि 80-90 के price to earning ratio पर अभी trade क इस company में दो तिन बहुती अलग तरीके की खासियत होने की वज़े से काफी लोग इस company को पसंद कर रहे है और फेंड इसकी खासियतों के बारे में अगर हम बात करें तो इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसका operating profit margin अभी 50% के आसपास है और इसके competitor के मुकाबले अगर हम compare करें तो लगबग लगबग दो गुना के आसपास है यानि कि अपने competitor से दो गुना profit कमाने की क्षमता इस company में है और इसी वज़े से यह बाजर को बहुती पसंदार है और इसके लिए फेंड्स आप लोगों ने सुने ही होगा कि चाइना पूरी दुनिया में जाकर अपना माल बेचती तो यहाँ पर इस company के खास्यत यह है कि यह company चाइना के अंदर जाकर माल बेच कराती यानि कि इसकी बहुती बड़ी यह एक positive बात बाजर को पसंदार है और तीसरा फ्रेंड्स आप लोगों ने सुने ही होगा कि कोई भी company अपनी pattern register करवाने के लिए बहुती उत रहे होँ इसके लवफेंड्स आप यहाँ देख सकतो इसकी product किस किस इंडेस्ट्री में जा रहे तो 70% की इसकी revenue परफॉमंस केमिकल से आती है इसके लवब 16% प्रोड़क्ट इसकी pharmaceutical इंडेस्ट्री में जाती है और FMCG से भी इसकी 13% के आसपास की revenue आती है जो कि इस company को बह रहतने में बहुत ही जबरदस्त लग रहा है क्योंकि फ्रेंड्स स्टॉक मार्केट के अंदर 15-17% के CAGR से अगर कोई company growth करती है तो उसको बहुत ही जबरदस्त माना जाता है मगर यहाँ पर तो उससे भी कई बैतर हमें growth देखाई देर और आप यह देख सकतो फ्रेंड्स 2018 म में 30% के आसपस था तो फ्रेंड्स अभी 30% का EBITDA margin बहुत ही हाय माना जाता है मगर आप देख सकतो 2021 में इसका 30% वाला EBITDA margin 21% के आसपस बहुत गया तो यह बहुत ही यह काबिले तारीफ बात है इस कमने के लिए और प्रोफिट अप्टर टेक्स जम देखने को मिली और पिछले साल जो प्रोफिट 42 करोड के आसपस था वो इस सल बढ़कर 55 करोड के आसपस यानि कि रेवन्यू और प्रोफिट दोनों ही 30% की हमको बड़ोतरी देखने को मिली और फ्रेंड्स अब हम बात करते है इसके मैनेजमेंट ने दो बहुती जो प बढ़ने तो नहीं नहीं मैन्यूफेक्चरिंग फेसिलेट को शुरू करता ही जाना पड़ेगा और यहां से जैसे जैसे से प्रोडवक्छन बढ़ेगी वैंस इसकी रेवन्यू और प्रोफिट बढ़ने के चांस होते है तो नौर्मलिवक्णी अभी यह कंपनी तीन अलग गलग लोकेशन से ओपरेट करें जिसको यह यूनिट 1, 2 और 3 के नाम से जानती यूनिट 1 में अभी 7 प्लांट है यूनिट 2 में अभी 4 प्लांट है और यूनिट 3 में अभी हाल ही में पहले क्वाटर में एक नए प्लांट से प्रोडक्शन शुरू है तो फ्रेंट्स यहाँ पर पहले क्वाटर में पर इसका पॉजिटिव एफेक्ट होगा यानि कि यहां से अब ग्रोथ आना स्टार्ट होगी और यहां पर फ्रेंट्स खास बात ये है कि तीसरे क्वाटर में इसकी एक और मैण्यूफेक्चरिंग प्लांट शुरू होने वाले तो वहाँ से जब प इसके लाव फ्रेंट्स कंपनी ने लॉंग टम में भी अपनी ग्रोथ बरकरार रहे उसके लिए अभी से काम करना शुरू कर दिये और आप यह सबसे निचली वाली लाइन में देद भी सकतों कंपनी ने क्लियर लिये बताया कि यूनिट फोर के लिए उसने ओल्रेडी लेंड को एक्वाइर करके रखाए और अब तक का यह सबसे बड़ा प्लोट उसने एक्वाइर किया ऐसा भी का है और वहाँ पर वो एफवाई 23-24 में खर्च करने वाले तो जैसे यह कंपनी खर्च करती जाएगी वैसे वैसे इसकी मेन्यूफेक्चरिंग फेसलिटी बढ़ती जा पर तो नॉर्मली क्या होता है फ्रेंड्स जैसे जैसे कंपनी का बिजनेस बढ़ता है वैसे वैसे शेर बढ़ता है और जीस गती से बढ़ता है उस गती से शेर का प्राइस बढ़ता है तो बड़े हो या छोटे इन्वेस्टर पूरे बाजार की नजर इसी बात पर रहे थ देखाओगा फ्रेंड्स एट्सील टेक्नोलोजी ने एसा बोला था कि वो डबल डिजिट में ग्रोफ कर गया ने कि 10-12 परसंट के आसपास और आपने देखाओगा इन्फोसीस ने भी 15 परसंट के आसपास का गाइडन्स दिये और हैफिस्ट मैंड ने भी 20 परसंट के आसपा ग्रोफ मानी जाते तो यहाँ पर एक इन्वेस्टर ने ऐसा प्रशन पुछा क्या यह कंपनी अगले आने वाले 4-5 साल के लिए 20-30 परसंट के सीएजियर से ग्रोफ कर सकते तो यहाँ पर मैनेजमेंट का बहुत ही पोजिटिव जव हो बया मैनेजमेंट ने यह कहा कि पास कर रही थी मगर एफव 21 में इसने 90 करोड का खर्च की यानि कि पहले के मुकाबले काफी ज्यादा खर्च किया अपनी केपेसिटी बढ़ाने के लिए और एफव 22 यानि कि अभी जो साल शुरू हुआ है वहाँ पर वह 100 करोड सो भी ज्यादा का खर्च करने का प्लानिंग कर लेगी तो ग्रोथ आना तो स्वाब होई के और यहाँ पर इसी वज़े से मैनेजमेंट यह खा कि जो पास्ट में 30 परसेंट के आसपास से वह ग्रोव कर रहे थे वह ग्रोथ आगे भी बरकरार रहने की पूरी-पूरी उमिदे क्योंकि पहले के मुकाबले काफी ज्यादा वह कर रहे तो और फ्रेंट्स इतनी तेज गती से अगर यह कंपनी ग्रोव करेगी तो डेफिनिटली लॉंग टम इन्वेस्टर को यहाँ पर बहुती बड़े प्रोफिट होने के चांस है और इसके लाव फ्रेंट्स जिसको यह सर आईपियो में नहीं मिलाए और यहाँ प प्राइस पर भी हम इसको थोड़ा थोड़ा बाय करना शुरू कर सकते हो जैसे जैसे इस सेर में हमको निचले लेवल देखने को मिले वैसे वैसे इस सेर को हमारे पोटपोलियो में एड करता रहना चाहिए ऐसा मेरा मानना क्यूंकि यहाँ पर यह एक तो यूनिक कंपनी है और अगले आने वाले लोंग टम पिरियर्ड में बहुत इतेस गति से ग्रोह होने वाले तो स्वाब होएक है है यहाँ पर बहूधी अच्छे रिटन मिलना तयह है तो देखते है फ्रेंडस अब अगले आने वाले दिनों में क्लीन साइंस कितने रिटन देने में कम्याब हो झाल झाल